Hello friends, welcome to our channel. आज जो मैच होगा India versus England second test. पहला मैच बहुत ही रोमांचक हुआ जिसमें इंग्लैंड के टीम ने बाजी मार ली। उसमें सबसे ज़्यादा प्रमुख था जिताने में आपको जो टी हार्टली का, जिन्होंने दूसरी पाली में सात विकेट लिया था, क्योंकि स्पिनिंग ट्रैक है, स्पिनिंग ट्रैक इंडिया में होता है और वहाँ गेंदबाजी करना चौथी पारी में वो उस पाली को सबसे ज़्यादा योगदान रहता है स्पिनर्स का। अब ये बात करते हैं कि ये टेस्ट हो कहाँ रहा है, तो ये टेस्ट विशाखापत्तनम के पिच पे हो रहा है। विशाखापत्तनम का पिच देखा गया है कि जो पहली पाली है ना, वो पहली पाली में थोड़ा सा बैट्समैन को मदद करता है, जहाँ का एवरेज स्कोर 400 प्लस है। मीन्स कि पहली पाली में जो भी बल्लेबाजी करेगा, टीम टॉस जीतेगा, वो पहले बल्लेबाजी करेगा, क्योंकि उसको चौथी पाली खेलना नहीं पड़ेगा। जो चौथी पाली खेलेगा वो टीम हार जाएगी। मीन्स कि यहाँ का भी टॉस अहम होगा, जो टॉस जीतेगा वो बैटिंग देगा और उसके स्पिनर ज़्यादा होंगे, क्योंकि पहले दिन और दूसरे दिन जो है यहाँ जो है बल्लेबाजों को थोड़ा सा मदद मिलती है, फिर तीसरे चौथे दिन से आपको जो है गेंदबाजों को मदद मिलना ज़्यादा स्टार्ट हो जाता है। और यहाँ का पिच देखा गया है तो यहाँ का पिच जो है काली पिच, काली जो मिट्टी की पिच बनी होती है, जैसे कि इसके जहाँ पहला मैच हुआ था वहाँ पे गेंद में उछाल था, लेकिन यहाँ देखा जाएगा विशाखापत्तनम के पिच पे तो वहाँ उछाल नहीं है। मीन्स कि आपको जो है बॉल थोड़ा नीचे रहेगा, विकेट स्टंप के पास रहेगा, नीचे रहेगा, तो यहाँ जो है स्पिनर्स को यहाँ भी ज़्यादा आपको विशाखापत्तनम में देखने को भूमिका मिलेगा। मेरे ख्याल से लग रहा है कि इंग्लैंड हो सकता है कि कोई भी फास्ट बॉलर न खेले, ये हो सकता है कि एस बशीर को उसमें ऐड किया जा सकता है। इंडिया की तरफ से दो बुरी खबर है। इंडिया की तरफ से दो बुरी खबर क्या है कि आपके जो दो विजेता टीम, मतलब जो सबसे ज़्यादा अच्छा बैट परफॉर्मेंस कर रहे थे, के एल राहुल और उसके बाद रविंद्र जडेजा, ये दोनों चोटिल हो गए हैं और इस मैच के लिए उपलब्ध नहीं है। इस मैच के लिए जब उपलब्ध नहीं है तो इसमें से दो प्लेयर जो है, हो सकता है कि रजत पाटीदार या सरफराज खान को मौका मिले, लेकिन यूपी के मुकेश कुमार को भी बुलाया गया है, वाशिंगटन सुंदर को भी बुलाया गया है। तो आपको हमको लग रहा है कि अगर ज़्यादा स्पिनिंग ट्रैक पे खेलना चाह रहे हैं तो एक स्पिनर वाशिंगटन सुंदर को ऐड भी किया जा सकता है, और नहीं तो कुलदीप यादव डायरेक्टली जो है आपको रविंद्र जडेजा के पर जगह पे आ सकते हैं रिस्ट स्पिनर के रूप में। अब हम बात कर लेते हैं प्लेइंग इलेवन में। तो प्लेइंग इलेवन में देखा जाएगा तो यशस्वी जायसवाल के साथ रोहित शर्मा ओपनिंग करने के लिए आएंगे और शुभमन गिल फर्स्ट डाउन, उसके बाद सेकंड डाउन में रजत पाटीदार या सरफराज खान अगर खेलते हैं तो वो आएंगे, उसके बाद श्रेयस अय्यर अगर ये नहीं खेलते हैं तो श्रेयस अय्यर आएंगे, फिर सिरकत बसरा भरत आएंगे, अक्षर पटेल, फिर आर चंद्र अश्विन, कुलदीप यादव। अगर यहाँ पे ये दोनों रजत पाटीदार और सरफराज को मौका नहीं मिलता है तो आपको हो सकता है कि वाशिंगटन सुंदर को देखने को मिले। उसके बाद बुमराह और फास्ट बॉलर सिमरा सिराज, मतलब ये दो फास्ट बॉलर इंडिया की तरफ से खेलते हुए नजर आएंगे। इंग्लैंड की तरफ से जे कार्ली, बेन डकैत, ओलिया पॉप। दूसरी पाली में ओलिया पॉप ने, मैंने पहला वीडियो अगर आपने देखा होगा तो मैंने पहले ही बोला था कि ओलिया पॉप जो फर्स्ट डाउन बैट्समैन आ रहे हैं, मीन्स कि वो इस टीम का सबसे बेस्ट बल्लेबाज है। जो रूट को भी आपको मात दिया है तो ओलिया पॉप को रखना चाहिए। पिछले मैच में मैंने बोला था, उन्होंने अच्छा खासा स्कोर किया था। मैंने कैप्टन के लिए नहीं बोला था, मैंने कैप्टन के लिए हमेशा आपको रविंद्र जडेजा का नाम लिया था। उसके बाद Jonny Bairstow, Ben Stokes, Foakes, Rehan Ahmed, T Hartley, Mark Wood, Jack Leach को थोड़ा सा चोट लग गया तो हो सकता है उसकी जगह पर एस बशीर खेल सकते हैं इंग्लैंड की टीम की तरफ से। अब देखिए जो हम लोग ड्रीम टीम बनाते हैं, ड्रीम टीम बनाने में सबसे पहले क्या मैंने टेस्ट में पहले ही बोला था, हंड्रेड प्लस स्कोर वाले ही आपके ड्रीम टीम में रहेंगे। वैसा प्लेयर जो आपको हंड्रेड स्कोर मतलब कि हंड्रेड पॉइंट्स दे, कुछ कुछ प्लेयर तो हंड्रेड पॉइंट्स लाने के बावजूद भी नहीं रहे हैं, जैसे कि आपको बेन फोक्स हुए जो आपको अच्छा खासा पॉइंट लाए हैं, आपको रेहान अहमद भी ninety seven point eight, ninety eight point लाए हैं, लेकिन फिर भी वो ड्रीम टीम का हिस्सा नहीं रहे थे, क्योंकि यहाँ जो प्लेयर है कुछ कुछ प्लेयर तो ढाई सौ पॉइंट प्लस ले आए हैं, जैसे कि आपको ओलिया पोप वगैरह हो। तो उसी तरह का प्लेयर जो आपको हंड्रेड पॉइंट प्लस ला के देगा, वैसे प्लेयर को हम लोग को ड्रीम टीम में रखना है और वही आपको सबसे ज़्यादा पॉइंट दे के और सबसे ज़्यादा पैसा जिता सकता है। तो सबसे पहला, सबसे पहला प्लेयर वो, देखिए ये पिच भी आपको स्पिनिंग ट्रैक है तो स्पिनर को आपको रखना ही पड़ेगा। तो आपको सबसे पहले टी हार्टली बहुत अच्छा गेंदबाजी किया था, लेफ्टी गेंदबाज है, लेफ्टी गेंदबाज के आगे जो है इंडियन टीम की बैटिंग थोड़ा सा बिखर जाती है, तो टीम हार्टली, इसलिए टीम हार्टली को मैंने पहले ही रखा है। पिछले मैच में मैंने टीम हार्टली को रखा था, पिछले मैच में भी मैं कैप्टन नहीं बनाया था इन्हें, लेकिन टी हार्टली को अपनी टीम में रखा था। दूसरे प्लेयर जैक लीच अगर खेलते हैं वो भी बॉलिंग अच्छा करते हैं, उनको विकेट मिलने का चांसेस इस मैच में है अगर जैक लीच खेलते हैं तो, नहीं तो आपको आर अहमद, आर अहमद को भी आप रखिएगा। मैंने अभी इंग्लैंड की तरफ से चल रहा हूँ, आर अहमद। तीसरा प्लेयर जो है, अगर आपका ये आर रविचंद्र अश्विन, रविचंद्र अश्विन का फ़ायदा क्या है ना कि रविचंद्र अश्विन जो है बॉलिंग के साथ साथ बैटिंग भी कर लेते हैं और ये कैप्टन के प्रबल दावेदार होंगे रविंद्र जडेजा के अनुपस्थिति में। चौथा प्लेयर आपको जो होंगे अक्षर पटेल। अक्षर पटेल को रविंद्र जडेजा रहते हैं तो इनको थोड़ा सा बॉलिंग कम मिलता है, लेकिन अक्षर पटेल इस मैच में भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस करेंगे। अगर कुलदीप यादव खेलते हैं तो आपको कुलदीप यादव रहेंगे ही रहेंगे। कुलदीप यादव। आप बोलिए कि मैंने शुरू में ही पांच बॉलर ऑलराउंडर को रख लिया है, रीज़न मैंने पहले बोला था, अगर टी हार्टली तीन विकेट भी लेते हैं तो आपको सोलह अड़तालीस पचास पॉइंट हो जाएंगे और दो पाली में एक आध विकेट और लेंगे और प्लस कुछ रन मारेंगे तो आपको हंड्रेड पॉइंट प्लस हो जाएंगे। इसलिए मैंने टी हार्टली को रखा है ड्रीम टीम के लिए। रेहान अहमद भी वही है, आर चंद्र अश्विन भी है, क्योंकि ये हो सकता है कि फिफ्टी प्लस मारेंगे तो ये कैप्टन के प्रबल दावेदार हो जाएंगे। अक्षर पटेल के साथ भी वही है, कुलदीप यादव के साथ भी वही है। तो इस तरह से मैंने अभी बॉलर को लिया है। अब बुमराह को भी मैं रख रहा हूँ। रीज़न क्या है कि मैंने पिछले मैच में भी बोला था कि बुमराह जो है आपको स्टार्टिंग में सफलता दिलाएंगे, नहीं तो मिडिल में ज़रूर सफलता दिलाएंगे। तीन से चार विकेट लेंगे एक पाली में, दूसरी पाली में एक दो विकेट, कुछ रन मारेंगे, ये भी ड्रीम टीम का हिस्सा हो जाएंगे। सातवां, अब सातवां जिस टीम, देखिएगा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि जो टीम पहले टॉस जीत के बल्लेबाजी करेगा उसके बल्लेबाज को ज़्यादा रखना है। अगर इंडिया टॉस जीतती है, इंडिया बल्लेबाजी करती है, तो इंडिया के रोहित शर्मा को आपको रखना ही होगा।
रोहित शर्मा, आठवां में वाई जायसवाल, क्योंकि शुरू में थोड़ा सा बॉल को मूवमेंट अगर मिलता है तो आई वाई जायसवाल को आप सेकंड पाली में आउट हो जाएंगे, तो उनके जगह पर आप जेट कार्ली को भी रख सकते हैं, क्योंकि ये हो सकता है कि कल के मैच में ये थोड़ा सा थोड़ा सा डाउनफॉल नीचे की ओर जाएंगे। नौ, दस और ग्यारह वैसे प्लेयर जो आपको सबसे ज़्यादा पॉइंट देंगे, तो सबसे ज़्यादा पॉइंट जो रूट, मैं पहले ही बोला था इंडिया के तरफ से जो इंडिया के विरुद्ध जो रूट का प्रदर्शन बहुत ही ज़्यादा है, तो आपके नौवें प्लेयर जो रूट हो जाएंगे। शुभमन गिल और आपको श्रेयस अय्यर, ये दो प्लेयर जो हैं इन पर बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी आ जाएगा। के एल राहुल अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर रहे हैं उसके लिए, लेकिन अब विकेट कीपर एक हमें रखना है, तो विकेट कीपर में देखा जाएगा तो जॉनी बेयरस्टो ऊपरी क्रम में आते हैं और श्रीकर भरत नीचे क्रम में आते हैं, लेकिन जो टीम टॉस जीतेगा उस प्लेयर का विकेट कीपर को आपको रखना है, तो आप सिरकत भरत, सिरकत भरत या जॉनी बेयरस्टो, बेयरस्टो या फोक्स विकेट कीपर के रूप में खेल रहे हैं तो फोक्स। अब इस तीन किसी के साथ भी आप जा सकते हैं। मेरे ख्याल से आप सिरकत भरत के साथ जाइएगा, क्योंकि इंडिया के पिच पे मैच हो रहा है, तो हो सकता है कि थोड़ा सा अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखाएं आपको सिरकत भरत। पिछले मैच में भी वो ड्रीम टीम का हिस्सा रहे थे, 111 पॉइंट लाए थे, बैरिस्टो वगैरह कुछ कम लाए थे, बेन फोक्स भी करीब करीब 97, 90, 100, 100 करीब में लाए थे, लेकिन आपको उन्हें नहीं रखना है। अब ग्यारहवां प्लेयर वैसा प्लेयर जो आपको एकदम सॉलिड आपको बैटिंग परफॉर्मेंस दे या तो सॉलिड बॉलिंग परफॉर्मेंस दे, तो आपको हटाना है, ऑर्डर आउट करना है। बेन स्टोक्स उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं करेंगे, स्पिनर को हो सकता है कि आउट हो जाए। ओलिया पॉप एक हो सकता है कि ये रह, अच्छा परफॉर्मेंस करे, तो किसी किसी मैच में ओलिया पॉप के साथ जाइएगा, लेकिन ओलिया पॉप एक मैच में चल गए हैं तो इस मैच में अगर पहले बल्लेबाजी करते हैं तो ओलिया पॉप को रखना है, और कैप्टन के भी प्रबल दावेदार हैं, जो रूट भी कैप्टन के प्रबल दावेदार हैं। इधर से आपको देखा जाएगा तो आपको शुभमन गिल या आपको श्रेयस अय्यर, आप चार पांच टीम बनाइएगा तो ओलिया पॉप किसी में, किसी में शुभमन गिल, किसी में श्रेयस अय्यर, श्रीकर भरत, जॉनी बेयरस्टो, फैक्स, इस तरह से आपका जो है ये आपको प्लेइंग इलेवन हो जाएगा, Dream11 हो जाएगा। Dream11 में हम लोग को सबसे ज़्यादा ध्यान देना है कि हम लोगों ने बॉलर ज़्यादा रखा है, क्योंकि यहाँ आपको 10, 20, 30, 30 विकेट तो गिरेंगे ही गिरेंगे, और पहली पारी में हो सकता है कि 8 विकेट गिरे, 9 विकेट, मतलब इसकी 40 विकेट गिरना ही गिरना है, मैच का रिजल्ट आना ही आना है। जो टीम टॉस जीतेगी वो मैच भी जीतेगी 99%। इस तरह से बनाकर जैसे रविचंद्रन अश्विन कैप्टन, दूसरा सबसे बेस्ट जो टीम टॉस जीतती है उसके बल्लेबाज ओपनर जैसे कि आपको जेट क्रॉली हो गए या रोहित शर्मा हो गए या आपको यशस्वी जायसवाल हो गए। जो टॉस मान लीजिए इंडिया ने टॉस जीता तो रोहित शर्मा, जायसवाल और यहाँ हम शुभमन गिल आ जाएंगे, श्रीकर भरत आ जाएंगे, उस टीम के बल्लेबाज थोड़ा सा ज़्यादा लेंगे अगेंस्ट विपक्षी टीम के, और फिर इंडिया टीम के ही बॉलर को ज़्यादा लेंगे। फिर कैप्टन के रूप में कुलदीप यादव भी आएंगे, क्योंकि बहुत दिन के बाद बॉलिंग करने के लिए, टेस्ट खेलने के लिए आ रहे हैं। इनका बॉल थोड़ा सा रिस्ट स्पिन करते हैं और गेंद नीचे भी रहती है, तो ये विकेट भी थोड़ा सा ज़्यादा ले सकते हैं, इसलिए आपको कुलदीप यादव भी आपके कैप्टन के प्रबल दावेदार हैं। तीसरे रोहित शर्मा, अगर इंडिया टीम पहले जीतती है तो रोहित शर्मा, अगर इंग्लैंड टॉस जीतती है तो जे क्रॉली और जो रूट। इस तरह से टीम बनाकर जो है आप बहुत ही अच्छा पैसा कमा सकते हैं इस टीम के द्वारा। धन्यवाद।